दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, पाटलिपुत्रा विश्वविद्यालय के द्वारा आप सभी का जो प्रथम मेरिट लिस्ट है वो जारी कर दिया है 2024 से 28 सत्र वाले कैंडिडेट के लिए। अब मेरिट लिस्ट आने के बाद लगातार स्टूडेंट के मन में दो तीन सवाल उठ रहे हैं। पहला सवाल स्टूडेंट का ये है कि सर, जो मेरिट लिस्ट दिया गया है उसमें जो कॉलेज हमें मिला है वो कॉलेज हमें पसंद नहीं है, तो उस कॉलेज को हम कैसे चेंज करें, इसके बारे में बताइए। दूसरा, वैसे कैंडिडेट है जिनका यहाँ पर जो भी नामांकन के लिए कॉलेज मिल चुका है, अब उनको आगे की प्रक्रिया क्या करवानी है, कैसे नामांकन होगा, उसके बारे में बताइए। अब तीसरा कमेंट ये आ रहे थे कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, वैसे बच्चों को क्या करना है। मैं तीनों मुद्दे पर बात करूंगा, video महत्वपूर्ण है, आप इसे अंत तक देखिए, पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इस प्रकार की अपडेट के लिए आप हमें ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर अपडेट आपको मिलता रहेगा। देखिए, आपको शुरुआत से हम पूरी चीज़ें को आपको बता देते हैं। इसके लिए पहला काम करिए कि आप गूगल ओपन करिए, गूगल में टाइप करें Online update STM. ये online update S T M dot in का ऑफिशियल Website है, इसे ओपन करना है। नीचे आना है, यहाँ पर रिजल्ट वाले कैटेगरी में ppu ug first merit list का लिंक मिलेगा, जिस पर क्लिक करेंगे। नीचे आकर डायरेक्ट आप मेरिट लिस्ट को डाउनलोड पहले करेंगे। इसमें आवश्यकता पड़ेगी आपको user name, password, captcha code का। तो जो भी यूजर नेम पासवर्ड है, कैप्चा कोड को डालकर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते ही यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन मिलता है व्यू मेरिट स्टेटस का, जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो भी कॉलेज आपने चुना था सभी कॉलेज का नाम मिलेगा। बहुत सारे बच्चे क्या है जिनका कोई कॉलेज सेलेक्ट ही नहीं हुआ तो not selected लिखाएगा स्टेटस के नीचे। ऐसे बच्चों को क्या करना है पहले समझ लीजिए। तो ऐसे बच्चों को अभी आपको वेट करना होगा सेकेंड मेरिट लिस्ट आने का। अब कहेंगे सर सेकेंड मेरिट लिस्ट कब आएगा? तो सेकेंड मेरिट लिस्ट का भी डेट आ चुका है। ये आपका जो आने वाला है ये 16 जून को जारी किया जाएगा। जिनका नाम नहीं आया है आप 16 जून का वेट कीजिए, सेकेंड मेरिट लिस्ट आएगा तो उसमें आप नामांकन करवा लीजिएगा। अब आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर दूसरा सवाल है कि जिन कैंडिडेट का यहाँ पर इतने कॉलेज दिए हैं लेकिन उनका नीचे वाला कॉलेज मिल चुका है। यहाँ पर देखिए इनका कॉलेज जो है 19 नंबर का कॉलेज दे दिया है, यहाँ पर ऑफर लेटर का भी ऑप्शन है। तो ऐसे बच्चों को क्या करना है, ये कॉलेज में नहीं चाहते नामांकन लेना, तो देखिए ऐसे कैंडिडेट को नामांकन जहाँ भी अभी मिला है उस कॉलेज में आपको नहीं करवानी है। ऐसे कैंडिडेट को स्लाइड अप का ऑप्शन दिए गए हैं। आप कहेंगे कहाँ मिलेगा, तो ऊपर में ही देखेंगे एक ऑप्शन यहाँ पर बताए गए हैं। देखिए बताया गया है कि क्या आप अपनी वरीयता सूची की स्थिति से संतुष्ट है, यदि नहीं और यदि आपको अभी तक जो कॉलेज का विकल्प दिया था, जो चाह रहे थे वो कॉलेज नहीं मिला है, तो वैसे बच्चों को नीचे एक स्लाइड अप का ऑप्शन दिए गए हैं, इस विकल्प पर क्लिक करना है और अगली मेरिट लिस्ट जब आएगी उसमें आपको क्या है कि दूसरे कॉलेज मिलने की संभावना है। आप कहेंगे सर कि जो अगली मेरिट लिस्ट आएगी तो उसमें कौन सा कॉलेज मिलेगा, तो देखिए अभी अगर आपको 19 नंबर का इनका कॉलेज अलॉट हुआ है तो अगली मेरिट लिस्ट आएगी तो 18 नंबर से लेकर एक नंबर के बीच में कोई भी दूसरा कॉलेज सेकेंड मेरिट लिस्ट में आपको मिल सकता है। ज़रूरी नहीं है कि एक नंबर वाला ही मिलेगा और ये भी ज़रूरी नहीं है कि पंद्रह नंबर वाला ही मिलेगा, इसमें से कोई भी कॉलेज आपको मिल सकता है, ये आप खास रूप से ध्यान रखिएगा। तो स्लाइड अप का मतलब ये नहीं होता कि एक नंबर दो नंबर का ही कॉलेज आपको मिल जाए, कोई भी मिल सकता है, बशर्ते जो कॉलेज अभी मिला है उसके ऊपर वाला जो कॉलेज है वो मिलेगा। स्लाइड अप का ये मतलब कभी नहीं होता है कि जो कॉलेज अभी मिला है उसके नीचे वाला कॉलेज मिले, ऐसा नहीं होता। स्लाइड अप का मतलब है नीचे से ऊपर आपको कोई कॉलेज मिल सकता है। अब स्लाइड अप वैसे बच्चों को भी नहीं ऑप्शन मिलेगा जिनका मान लीजिए एक नंबर कॉलेज जिन्होंने दिया है, अब उनको एक नंबर कॉलेज अलॉट हो चुका है, लेकिन वो चाह रहे होंगे नहीं हमको दो नंबर में जो कॉलेज है तीन नंबर में है वो मिले, तो ऐसा संभव नहीं है। ऐसे बच्चों को जिनका एक नंबर कॉलेज मिल ही चुका है उनको स्लाइड अप का जो ऑप्शन है वो नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ आपने समझ चुका होगा। तो आइए बताते हैं स्लाइड अप कैसे करना है। यहाँ पर जो ऑप्शन आपको मिलता है स्लाइड अप का, जिस पर आपको क्लिक करना है, आपका स्लाइड अप प्रक्रिया कंप्लीट हो जाता है। अब आपको वेट करना होगा सेकेंड मेरिट लिस्ट का। सेकेंड मेरिट लिस्ट जब आएगा तो इनमें से कोई ना कोई कॉलेज आपको अलॉट हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन ये स्लाइड अप अगर आप करते हैं तो जो कॉलेज अभी मिला है उस कॉलेज में आप नामांकन नहीं करवाइएगा, ये भी ध्यान रखिएगा, तभी आपको सेकेंड में कोई कॉलेज आएगा। नहीं तो अगर आप एक बार नामांकन करवा लेंगे तो फिर सेकेंड लिस्ट में आपका ये नहीं कि दूसरा कॉलेज अलॉट होगा, वो वो संभव नहीं है। एक बार नामांकन हो गया तो फिर कॉलेज आपकी नहीं बदल सकती है। तो इस प्रकार आप स्लाइड अप प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं। आशा और उम्मीद करता हूँ आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। ऐसा अपडेट के लिए आप हमें ज़रूर सब्सक्राइब करें। सारी अपडेट मैं देने का काम करता हूँ और यूनिवर्सिटी से जुड़ी हर अपडेट के लिए आप हमारे साथ Whatsapp Channel, टेलीग्राम से ज्वाइन कीजिए। जो भी आप चलाते हैं वहाँ जुड़ जाइए ताकि आगे भी सारी अपडेट आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय हिंद।